नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. बिहार का कोरोना अपडेट 27 जुलाई का आ चुका है। आज इक्कीस सौ बानवे इक्कीस सौ बानवे नए संक्रमितों की पहचान हुई है। नए कोरोना संक्रमित आज पूरे बिहार से जो मिले हैं उनकी संख्या है इक्कीस सौ बानवे। लेकिन आज आप एक महत्वपूर्ण पहलू पर ध्यान दीजिएगा, सबसे महत्वपूर्ण पहलू है ये, ध्यान दीजिए बिहार स्वास्थ्य विभाग ने जो आंकड़े जारी किए हैं उस पर आप उस पर देख रहे होंगे कि आंकड़ों को तीन तारीखों में अब तोड़ दिया गया है, 26 जुलाई, 25 जुलाई और 24 जुलाई। बताया जा रहा है कि 26 जुलाई के मामले 812, 25 जुलाई के मामले 1048 और 24 जुलाई के मामले 332। ये तीन तारीखों के आंकड़े हैं जिनको जोड़कर आज जो नए संक्रमित मिले हैं उनकी संख्या हो गई है इक्कीस सौ बानवे। पहले आपको मालूम होगा, जो हम पहले रिपोर्ट दे रहे थे आपने देखा होगा कि हम दो तारीखों में आंकड़ों को आपको बता रहे थे, है ना, एक जो है पिछला तारीख और एक उसके पिछले तारीख, लेकिन आज तीन तारीख। ऐसा क्यों हो गया? एक नजर डालिए इस चीज पर कि पहले आंकड़े जहां एक हजार के नीचे आते थे तो जो रिपोर्ट बिहार स्वास्थ्य विभाग साझा करती थी वो 24 घंटे का होता था, यानी पिछले दिन का। और उसके बाद जब रिपोर्ट के जो जांच के रेशियो बढ़े और उसके बाद जो नए मामले मिलने शुरू हुए वो 1000 से ज्यादा हो गए प्रतिदिन। उसके बाद क्या किया बिहार स्वास्थ्य विभाग और सरकार ने इन आंकड़ों को तोड़ दिया दो तारीखों में, ताकि मा, ताकि मामले जो हैं वो कम दिखें। जाहिर बात है आंकड़ों को तोड़ने का मतलब यही होता है आंकड़ों को कम दिखाना, ताकि दो तारीखों में दिखाएंगे तो आंकड़े आपको कम नजर आएंगे। हालांकि आंकड़े कम होते नहीं है असल में। उसके बाद तीस आज जब मामले अब लगातार दो दिन से 2000 से ज्यादा मामले आने लगे, आज फिर 2000 से ज्यादा मामले आए तो इन्होंने तारीखों को तोड़ दिया तीन तारीखों में। देख रहे हैं कि 812, 1048 और 332, ये तीन तारीखों के मामलों को आज बिहार स्वास्थ्य विभाग ने जारी किया है। आखिर ऐसा क्या हो गया? क्या 24 जुलाई के मामले आज 27 जुलाई को पता चल रहे हैं? क्या रिपोर्ट की जांच जो है, जो जांच की जा रही है जिस नमूने की, उसकी रिपोर्ट आने में कितने घंटे लग रहे हैं? इसके बारे में भी थोड़ा स्वास्थ्य विभाग को सोचना चाहिए कि सवाल आप पर जितने तारीखें आप बांटिएगा सवाल आप पर तो उठेंगे कि क्या अगर मान लीजिए कल 3000 से ज्यादा मामले आने लगे तो क्या आप तारीखों को चार तारीखों में तोड़ देंगे? क्योंकि इससे मामले तो जाहिर बात है कि आप तोड़ कर दिखाएंगे कि कम है, लेकिन एक तरफ यह भी सवाल उठेगा क्या कि जांच की रिपोर्ट आने में बहत्तर घंटे भी लगते हैं क्या, लग रहे हैं क्या? अधिकतर रैपिड एंटीजन टेस्ट में बढ़ोतरी की गई है, लेकिन आरटीपीसीआर टेस्ट में जहां तक 24 से 48 घंटे लगने की बात कही जाती है, लेकिन अब आप 24 तारीख के आंकड़ों को आज जारी कर रहे हैं। जाहिर बात है कि ये आंकड़े कल 4 बजे के बाद ही रिपोर्ट आए होंगे, तभी आप इसको आज जारी कर रहे हैं। कितने दिन लग रहे हैं रिपोर्ट, जो सैंपल लिए जा रहे हैं उसके जांच रिपोर्ट आने में? इस पर जवाब स्वास्थ्य विभाग को देना चाहिए, एक्सप्लेन करना चाहिए कि वो तारीखों को क्यों बांट रहे हैं, क्यों 3 तारीखों में आज आंकड़े जारी किए गए। इस पर स्वास्थ्य विभाग को प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये लोगों के अंदर जो मीडिया के अंदर कंफ्यूजन बन रहा है उस पर उस कंफ्यूजन को दूर करने, करने की कोशिश करनी चाहिए। खैर, हमने तीनों तारीखों के आंकड़ों को जोड़ा है फिर से, जैसे कि हम पहले जोड़ते आ रहे हैं पिछले कुछ दिनों से, हमने फिर से जोड़ा है और जोड़कर जो नए सभी जिलों के जो नए संक्रमित मरीज मिले हैं उसके बारे में एक नज़र डाल लीजिए और उन जिलों के कुल संक्रमित मरीजों पर भी एक नज़र डाल लीजिए। अररिया 30, कुल पॉजिटिव 420। अरवल नए मामले 15, कुल पॉजिटिव 432। औरंगाबाद नए मामले 67, कुल पॉजिटिव 670। बांका नए मामले 27, कुल पॉजिटिव चार सौ छियानवे। बेगूसराय नए मामले 43, कुल पॉजिटिव 1441। भागलपुर नए मामले 37, कुल पॉजिटिव 2280। भोजपुर नए मामले 77, कुल पॉजिटिव ग्यारह सौ छियासठ। बक्सर नए मामले 42, कुल पॉजिटिव सात सौ सैंतीस। दरभंगा नए मामले 48, कुल कोरोना पॉजिटिव 715। ईस्ट चंपारण नए मामले 46, कुल पॉजिटिव नौ सौ अंठावन। गया नए मामले 91, कुल पॉजिटिव 1674। गोपालगंज नए मामले 26, कुल पॉजिटिव 770। जमुई नए मामले 25, कुल पॉजिटिव 671। जहानाबाद नए मामले 14, कुल पॉजिटिव सात सौ उनहत्तर। कैमूर नए मामले इक-, 31, कुल पॉजिटिव 370। कटिहार नए मामले 25, कुल पॉजिटिव 872। खगड़िया नए मामले 18, कुल पॉजिटिव आठ सौ बिरासी। किशनगंज नए मामले 60, कुल पॉजिटिव 535। लखीसराय नए मामले 29, कुल पॉजिटिव 699। मधेपुरा नए मामले 51, कुल पॉजिटिव पाँच सौ सड़सठ। मधुबनी नए मामले सत्तावन, कुल पॉजिटिव 880। मुंगेर नए मामले 22, कुल पॉजिटिव 943। मुजफ्फरपुर नए मामले 53, कुल पॉजिटिव 1744। नालंदा नए मामले 87, कुल पॉजिटिव 1671। नवादा नए मामले 91, कुल पॉजिटिव 1188। पटना नए मामले पाँच सौ तिरपन, कुल मामले सात हजार सड़सठ। पूर्णिया नए मामले बिरासी, कुल पॉजिटिव नौ सौ तिरपन। रोहतास नए मामले उनहत्तर, कुल पॉजिटिव पंद्रह सौ अट्ठासी। सहरसा नए मामले 19, कुल पॉजिटिव पाँच सौ सैंतीस। समस्तीपुर नए मामले 30, कुल पॉजिटिव एक हजार अड़तीस। सारण नए मामले तिरसठ, कुल पॉजिटिव बारह सौ छः। शेखपुरा नए मामले 21, कुल पॉजिटिव चार सौ उनहत्तर।
शिवहर नए मामले सात, कुल पॉजिटिव दो सौ चौंतीस। सीतामढ़ी नए मामले उन्नीस, कुल पॉजिटिव चार सौ पंद्रह। सिवान नए मामले उनतीस, कुल पॉजिटिव बारह सौ तिरानवे। सुपौल नए मामले अठहत्तर, कुल पॉजिटिव सात सौ चौबीस। वैशाली नए मामले इकतीस, कुल पॉजिटिव नौ सौ छियासठ। वेस्ट चंपारण नए मामले उन्यासी, कुल पॉजिटिव ग्यारह सौ पच्चीस। इस तरह आज जो जारी किए गए हैं आंकड़े, तीन तारीखों में जो जारी किए गए हैं उनको जोड़कर जो पूरा आज का नया संक्रमित मरीजों की संख्या बनती है वो इक्कीस सौ बानवे और बिहार में कोरोना मरीजों की कुल संख्या पहुंच गई है इकतालीस हजार एक सौ ग्यारह। पिछले दो दिनों में टेस्ट की संख्या में बढ़ोतरी देखी गई है। परसों जो टेस्ट थी यानी शनिवार को वो बारह हजार के आसपास थी, बारह हजार से ज़्यादा थी। कल जो टेस्ट थी वो चौदह हजार से ज़्यादा थी। तो टेस्ट बढ़े हैं तो संख्या में बढ़ोतरी होनी तय है, लेकिन इस बात पर ध्यान देने की ज़रूरत है कि आंकड़ों को तोड़ने से सरकार को खासकर और बिहार स्वास्थ्य विभाग जो है उसको ध्यान देने की ज़रूरत है कि लोगों को कंफ्यूज ना करें, क्योंकि उससे कोई फ़ायदा नहीं है आंकड़ों को तोड़ने से। लोग इतने भी बेवकूफ़ तो हैं नहीं कि वो आंकड़ों को जोड़ नहीं पाएंगे या आंकड़ों को अच्छे से समझ नहीं पाएंगे। ज़रूर जाहिर बात है वो थोड़ा कंफ्यूज होंगे, कुछ दिन होंगे, लेकिन धीरे धीरे वो समझ जाएंगे। इस पर आप ध्यान देने के बजाय, आंकड़ों के साथ बाजी करी करने के बजाय आप ट्रेसिंग पर ध्यान दें, बिहार सरकार टेस्टिंग पर ध्यान दे, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा टेस्टिंग हो, ज़्यादा से ज़्यादा जो मामले वो जल्द से जल्द पकड़ में आए, ताकि जो ट्रेसिंग है उनके संक्रमण की उसे जल्द से जल्द पता लगाया जाए। इस पर ध्यान देना जरूरत है। पॉजिटिविटी रेट बिहार में जाहिर बात है बढ़ते जा रहा है और मामला गंभीर होता जा रहा है। ज़रूरत है बिहार में जनता को भी सहयोग करने की, खासकर लॉकडाउन लगा है, लॉकडाउन के बावजूद मामलों में उतनी कमी नहीं आई जितनी कि आ, लग रहा था। लोग सोच रहे थे, अनुमान लगा रहे थे कि शायद लॉकडाउन के बाद मामलों में कमी आए, लेकिन उतनी फिलहाल कमी नहीं आई है। ध्यान देने की ज़रूरत है सरकार तो दे को तो है ही, लेकिन आम जनता को भी कि बाहर निकले तो मास्क का उपयोग करें, सैनिटाइज़र साथ रख के अगर बाहर जा रहे हैं तो सोशल डिस्टेंसिंग अपनाएं, गैदरिंग कहीं भी ना करें और भीड़ इकट्ठा तो बिल्कुल ना करें। अगर कहीं है तो आप वहाँ ना जाएं। लॉकडाउन के नियमों का पालन करें, खुद सुरक्षित रहें और बिहार को सुरक्षित बनाने में सहयोग जरूर करें। खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।